Assalamualaikum viewers, my name is RizwanCheema. Welcome back to another video of Capital Smart City Overseas Central Block. और इस वीडियो में आपको मैं Overseas Central Block में Overseas Central Block B और ब्लॉक बी के ऑपोजिट साइड पे जो लैंड है जिसके साथ मोटरवे कनेक्टिविटी है, जहाँ पे फ्यूचर में Healthcare DistrictCapital आएगा, उस लैंड के हवाले से डिटेल्स एक्सप्लेन करूँगा। फॉर द टाइम बीइंग जो स्क्रीन पे फुटेज देख रहे हैं ये ओवरसीज़ सेंट्रल के अंदर एक रिंग रोड है 180 फीट वाइड, जिसके ऊपर मेम्बरान को लोकेशन चूजिंग का ऑप्शन मिला था आठ मरला कमर्शियल का। ये उस रिंग रोड की फुटेज है और इसके रिंग रोड के अगर आप बात करें साउथ साइड पे तो बनता है आपका Overseas Central Block B, और इस रिंग रोड की अगर नॉर्थ साइड की बात करें, यानी ऊपर वाली साइड की बात करें, तो वहाँ पर जो प्लॉट्स बनते हैं वो बनते हैं Healthcare DistrictCapital. और मोटरवे के दूसरी साइड पर जो है वो भी smart city की तरफ से फ्यूचर डेवलपमेंट होल्डिंग की तरफ से लैंड प्रोक्योर कर ली गई है। और ये ओवरऑल जो इस वक्त साइड पर डेवलपमेंट है वो इस रिंग रोड की हो रही है। एक्सपेक्टेडली जो पोजीशन है वो पॉसिबल होगा आठ मरला कमर्शियल का सबसे पहले जो एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि आप मई या जून के महीने में इस रोड की कारपेटिंग स्टार्ट हो जाएगी। इसके साथ साथ जो आठ मरला कमर्शियल प्लॉट होंगे और कुछ चार मरला कमर्शियल प्लॉट्स होंगे उनका पोजीशन सोसाइटी की तरफ से अर्ली स्टेज पे ऑफर कर दिया जाएगा। तो फर्स्ट मूवर एडवांटेज के तौर पर जिन मेंबर्स को भी यहाँ पे पोजीशन ऑफर होता है उन मेंबर को मेरी एक सजेशन है कि यहाँ पे अपने प्लॉट की कंस्ट्रक्शन लाजमी करें ताकि आपको इस पर मैक्सिमम बेनिफिट हासिल हो सके। तो सबसे पहले बात करते हैं ओवरसीज़ सेंट्रल के मैप के हवाले से कि इस मैप पर ये लोकेशन कहाँ वाक़ है, उसमें आपको डिटेल एक्सप्लेन कर दूंगा कि इसकी north side, east side, west side, south side पे कौन सी चीज़ें वाक़ हैं, उस लिहाज से आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन मिल जाएगी। वैसे इस रिंग रोड से आपको इस जगह की लैंड ऐसी है कि आप तकरीबन तमाम लैंड जो है तकरीबन लेवल्ड है, यानी लेवल्ड लैंड से मुराद है कोई एलिवेशन नहीं है, कोई डिप्रेशन नहीं है, तो कोई कटिंग फिलिंग यहाँ पे ऐसा रिक्वायर्ड नहीं है। तो यहाँ का पोजीशन एज सुन एज पॉसिबल मेरा ख्याल है कि सोसाइटी की तरफ से अर्लीस्ट पोजीशन जो होगा वो इन ब्लॉक्स का ए बी सी ब्लॉक का ऑफर किया जाएगा और यहाँ से आपको मोटरवे क्लियर विजिबिलिटी मिलती है। और इस रिंग रोड का जब कंप्लीट किया जाएगा और जो जब जिस पॉइंट पे इंटरचेंज बन रहा है, जहाँ इंटरचेंज जहाँ पे बनेगा, उससे जब इसकी कनेक्टिविटी पॉसिबल होगी तो आप मोटरवे से डायरेक्टली उतर के डायरेक्टली अपने ब्लॉक की एक्सेस ले सकते हैं। तो इस रोड की इंपॉर्टेंस इस लिहाज से भी बहुत ज़्यादा है। तो सबसे पहले मैप पे देखते हैं कि ये वाला जो ब्लॉक है कहाँ पे लोकेट करता है और इसके सराउंडिंग में जिसकी चार साइड्स हैं इसकी लोकेशन पे कौन सी साइड्स वाक़ हैं। Capital smart city का ओवरऑल मास्टर प्लान देखते हैं। इस मास्टर प्लान में जो आज का ब्लॉक है ओवरसीज सेंट्रल, उसके हवाले से अगर मैं स्पेसिफिकली सिर्फ सेंट्रल के मैप को हाईलाइट करूँ और मास्टर प्लान को थोड़ा सा मैं लाइट कर देता हूँ, ये मास्टर प्लान है जो भी आज की वीडियो में स्टार्ट किया हुआ सेक्टर बी इस पॉइंट से अपोजिट है और ये Healthcare DistrictCapital है और इसके साथ आपको एक वाटर बॉडी भी नजर आएगी। साथ ये वाला जो रिंग रोड है जिस पे आपके आठ मरला कमर्शियल प्लॉट्स वाक़ होंगे, उस एरिया की ये फुटेज बेसिकली मैंने शामिल की है, जिसमें आज की वीडियो में मैं डिटेल से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा कि ओवरऑल सेक्टर बी में जो प्लॉट्स है उसकी कटिंग कौन सी है। सेक्टर बी में दो कनाल और कनाल के प्लॉट्स हैं। कनाल के प्लॉट पचास बाई नब्बे और दो कनाल के seventy five into one twenty, पाँच सौ हज़ार और हज़ार गज़ के प्लॉट हैं। और इस रिंग रोड बेसिकली सारी इंपॉर्टेंस इस रिंग रोड की है।
और just a matter of fact, इस रिंग रोड की जो ओवरऑल capital smart city के अंदर पूरी लेंथ है दैट इज़ 74 किलोमीटर। यानी ये रिंग रोड है, ये हर एक सेक्टर, हर एक ब्लॉक के अंदर से गुजरती हुई, ये ओवरसीज़ ईस्ट में भी है, ओवरसीज़ प्राइम में भी है, एग्जीक्यूटिव वन में भी है, एग्जीक्यूटिव टू में भी है, ओवरसीज़ सेंट्रल में भी है और हार्मनी पार्क ब्लॉक में भी है। टोटल इस रिंग रोड की ये तमाम ब्लॉक्स को आपस में कनेक्ट करेगी, इस रिंग रोड की ये इंपॉर्टेंस है। और सेंटर में जो ये वाला रोड है, इसके हवाले से मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा, four hundred five, four hundred feet wide road, इसके हवाले से कि इसमें अभी जहाँ पे डेवलपमेंट हो रही है उस हवाले से भी अपडेट करूँगा। तो फॉर द टाइम बीइंग जो सेक्टर बी के अपोजिट साइड पे जो मैंने वीडियो जिस पॉइंट से स्टार्ट की थी वो ये वाला पॉइंट था। इस पॉइंट से भी यहाँ पे सिर्फ आपको कुछ ब्राउनिंग ही नज़र आएगी, क्योंकि अभी गूगल अर्थ पे जो है इमेजेस अपडेट नहीं हुई। जब अपडेट होंगी तो इसमें आपको प्रॉपर रिंग रोड का एक लेआउट प्लान नज़र आ जाएगा। और इसकी अच्छी बात यह कि इसके अपोजिट साइड पे यहाँ पे आपको ईजिली मोटरवे, जैसे मैं वीडियो के स्टार्ट में जब वीडियो स्टार्ट की जिस पॉइंट से, आप ये सारा एरिया लेवल लैंड है, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया सारी लेवल लैंड है और उसके अपोजिट साइड पे आप मोटरवे को बड़ा ईजिली विटनेस कर सकते हैं। यही रिंग रोड आगे कनेक्ट करेगी विद द मेन इंटरचेंज, यानी ये रिंग रोड है, ये सेक्टर बी है और इसके सामने ये रिंग रोड है और इस रिंग रोड की डायरेक्ट कनेक्टिविटी होगी न्यू टेक यूनिवर्सिटी के कैंपस के साथ और यही आगे लीड करेगी इस गेट प्रीसिंक्ट के साथ जो एरिया होगा, जो 400 फीट वाइड रोड की एक्सटेंशन होगी और यहाँ पर इंटरचेंज बनेगा। इस एरिया में सारा डायरेक्ट कनेक्टिविटी जब पॉसिबल होगी तो जो सबसे ज़्यादा बेनिफिट आएगा मेंबर्स को, जिन्होंने ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट कर रखी है capital smart city में, ओवरसीज सेंट्रल में, वो सबसे ज़्यादा in terms of residential plot, in terms of R O I सबसे ज़्यादा जो बेनिफिट होगा वो इन मेम्बरान को होगा इनका जिनका इस Overseas Central Block में कहीं पे प्लॉट एलोकेटेड है। तो आने वाले दिनों में इन उस इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू को लेके ये वाली जो इन्वेस्टमेंट होगी इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा आप लोगों के लिए बेनिफिशियल होगी। ये सिर्फ वक्त की बात है कि जब जून के फर्स्ट वीक में ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी हो जाएगी इंटरचेंज की, तो ऑटोमेटिकली आपकी इन्वेस्टमेंट पे काफ़ी अच्छे जंप्स आएंगे। Again back to real time footage, और इस वक्त अपनी स्क्रीन पे जो फुटेज देख रहे हैं उसी रिंग रोड की फुटेज है और उसकी आप अब जो साइड देख रहे हैं जहाँ पे डेवलपमेंट आपको नज़र आ रही है ये उसकी वेस्ट साइड की है। यानी कि इस वक्त जो डेवलपमेंट हो रही है ओवरऑल थ्री सिक्सटी व्यू में, इसी वीडियो में ट्राई करूँगा थ्री सिक्सटी व्यू में तमाम चीज़ें आपको जिन मेम्बरान ने इन्वेस्टमेंट कर रही है उनको ज़ाहिर सी बात है वो बहुत ज़्यादा इस बात पे क्यूरियस हैं कि उनकी इन्वेस्टमेंट कहाँ स्टैंड करती है और जिनकी बैलेटिंग में प्लॉट स्पेसिफिकली अलॉट हो गए हैं, जैसे स्पेसिफिकली सेक्टर ए बी सी में जिसकी मैंने बताया कि लैंड जो है वो मोस्टली लैंड ऐसी लेवल्ड है, थोड़ा बहुत पार्ट ऐसा होगा जो डेवलप होने वाला होगा, बाकी की लैंड जो है ऑलरेडी डेवलप्ड है। तो सोसाइटी ने वहाँ पे किया ये कि उस जगह बजाय इसके कि लैंड की डेवलपमेंट में ज़्यादा फोकस करते हैं, लैंड तो ऑलरेडी ब्राउन हुई थी तो वहाँ पे मशीनरी का हाफ पार्ट या थर्टी परसेंट पार्ट के लिए लगाया हुआ है और बाकी सेवेंटी परसेंट पार्ट को जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट, जैसे कि रोड्स हो गए, जैसे कि सीवरेज की लाइन होगी, जैसे कि नीचे अंडरग्राउंड ऑप्टिकल फाइबर और इलेक्ट्रिक लाइन होगी, इसको बिछाने के लिए ज़्यादा फोकस इस वक्त साइट पर हो रहा है। अभी इटसेल्फ अगर आप साइट विजिट करते हैं स्पेसिफिकली ब्लॉक ए बी सी को विजिट करते हैं, ओवरसीज सेंट्रल को, तो आपको एक चीज़ जो कॉमनली नजर आएगी वो आएगी कि सड़कों का जाल बिछना, यानी कि सड़कों की जो है रोड्स की, मेन रोड्स की जो इस वक्त डेवलपमेंट है वो ज़्यादा प्रायोरिटी पे as compare to residential plots की जो डेवलपमेंट है, क्योंकि लैंड तो ऑलरेडी ब्राउन हुई है और वो साथ साइड वाइज चलती रहेगी एक्टिविटी, लेकिन जब रोड और इंफ्रास्ट्रक्चर होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा मेंबर्स की वहाँ पे एक्सेस पॉसिबल होगी। अभी जब मैंने साइट पर विजिट किया था तो लेट से मुझे साइट मैंने पूरा दिन स्पेंड किया था, दो दिन मैंने बेसिकली साइट पर रेगुलर विजिट किया था, तो मुझे जो अपने टाइम का कह लें कि थर्टी परसेंट टाइम या फोर्टी परसेंट टाइम जो था वो इस एरिया तक पहुंचने में लग गया था कि नहीं यहाँ पे इस पहुँचने के लिए आप डायरेक्टली अनटिल और अनलेस आपके पास फोर बाई फोर गाड़ी नहीं है तो आपके लिए वहाँ पे ईजी एक्सेस पॉसिबल नहीं है, आप ईजिली जा नहीं सकते, क्योंकि ये वाला जो एरिया है ये सारा वो एक कह लें कि एलिवेटेड एरिया है, इतनी ज़्यादा वो लैंड लेवल नहीं है, तो आपको जाने के लिए डेफिनेटली वो खड्डों खाइयों के दरमियान में से गुजरना पड़ता है, तो वो एक डिफ़िकल्ट बात है। बाकी इस वक्त जो फुटेज आप देख रहे हैं ये ब्लॉक बी के बिल्कुल अपोजिट साइड पे Healthcare DistrictCapital और Healthcare DistrictCapital के साथ बिल्कुल M two motorway, Lahore Islamabad motorway, और पीछे आपको जितनी आपको लैंड नज़र आ रही है ब्राउन लैंड, ये सारी की सारी लैंड जो है ये न्यू टेक यूनिवर्सिटी और Healthcare DistrictCapital में फॉल करती है। न्यू टेक यूनिवर्सिटी का एरिया चूँकि बहुत बड़ा है, चौबीस सौ कनाल की यूनिवर्सिटी है, तो आपको किसी भी ओवरसीज़ सेंट्रल में किसी भी वीडियो में आपको जब ब्राउन लैंड नज़र आए मोटरवे के साथ तो आपको आइडिया हो जाएगा कि ये वाली जो लैंड है ये रिजर्व है फॉर न्यू टेक यूनिवर्सिटी, जिसका भी आने वाले दिनों में इसी अगले एक दो महीने में ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी होगी by the patron in chief of New Tech University, that is the current sitting army chief of Pakistan army Qamar Javed Bajwa. उनकी तरफ जब ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी होगी तो इससे मार्केट में एक ज़्यादा जंप आएगा। अब दूसरे टॉपिक बात करते हैं कि जिन मेंबर ने ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट कर रखी है और अक्सर सवाल कॉल करके पूछते हैं कि अब हमें क्या करना चाहिए, तो अब अपनी इन्वेस्टमेंट को जैसे तैसे करके आप जून तक होल्ड करें। जब इसकी इन्वेस्टमेंट आप जून तक होल्ड करेंगे तो आपको अपने इन्वेस्टमेंट पे बड़े मैसिव रिटर्न्स मिलेंगे। यहाँ तक आपको रिटर्न्स मिलेंगे कि आपकी इन्वेस्टमेंट डबल होने के क्लियर चांसेस हैं। उसकी वजह यह कि एक तो ग्राउंड ब्रेकिंग इंटरचेंज की आपको कच्चा रास्ता मिल जाएगा, जो भी विजिट करना चाहता है साइट पे आपको मोटरवे से कच्चा रास्ता मिल जाएगा। एंड ओवरऑल साइट की जो डेवलपमेंट है वो बड़ी मैसिव है, यानी कि जो ब्लॉक बी के अपोजिट साइड पे ब्राउन लैंड आप देखें, ये Healthcare DistrictCapital के अपोजिट साइड लैंड है। अब ये वाली लैंड पे सारे आपको जाएंगे तो साइड पे आपको एफ डी एच की ब्रांडिंग नजर आएगी, और यहाँ पे तकरीबन ज़्यादा नहीं तो एटलीस्ट कम से कम भी पंद्रह से बीस हज़ार कनाल ऐसी है जिसकी लैंड की ब्राउनिंग किया है। तो सोसाइटी ने लैंड के हवाले से एक इंटरव्यू किया था मैंने मलिक असलम साहब का, तो उन्होंने एक बात की थी कि अगर सोना होना तो कढ़ाना मुश्किल नहीं होता, तो सेम गोज फॉर दिस कि अगर लैंड हो तो उसको डेवलप करना कभी मुश्किल नहीं होता। तो ये आज की डेट में smart city है, overseas central block, block B आज की डेवलपमेंट यहाँ स्टैंड करती है। So this was it from today. अगर आप capital smart city या Lahore Smart City booking के बारे में कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप हमारी वेबसाइट विजिट, विजिट करना चाहते हैं तो W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। RizwanCheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।